Bipolar disorder Me Sthirta Lana बहुत जरूरी होता है, मानसिक स्थिरता और भावनिक स्थिरता, उसके बारे में आज बातचीत करते हैं। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar, मैं मनोविकार, सेक्स रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में मुंबई, पुणे, अकोला यहाँ प्रैक्टिस करता हूँ। देखिए, bipolar disorder जो है उसमें mania डिप्रेशन, mania डिप्रेशन समझो आते रहता है। कभी mania का अटैक, फिर नॉर्मल हो जाएंगे, फिर डिप्रेशन का अटैक, फिर नॉर्मल हो जाएंगे, फिर डिप्रेशन आ सकता है, या फिर mania मतलब बहुत ज़्यादा वायलेंट होना, एक्साइटेड होना, उन्माद, हर्षवायु, उसको ट्रीटमेंट करो तो डिप्रेशन में चले जाएंगे। फिर डिप्रेशन में फिर नर्वसनेस, सैडनेस, उदासीनता, फिर वो आएगा, फिर वो ट्रीटमेंट करो तो फिर ऊपर चले जाएंगे। मतलब कुछ पेशेंट ऐसे कि उसमें उन्होंने ऊपर नीचे ऊपर नीचे कंटिन्यूसली होते रहता है। पेशेंट तंग आ जाते हैं और उनको ये लगता है कि भाई ये हमारी बीमारी ठीक होंगी कि नहीं होंगी, जिंदगी भर ये करना पड़ेगा, कभी अच्छा होता ही नहीं। मैं एक तो mania में है तो डिप्रेशन में है, नॉर्मल रहता ही नहीं है, फिर उसके लिए वो भटकते रहते हैं। अब यदि हमने ये देखा इसका कारण, तो बहुत बार ऐसा कारण मिलता है कि लोग मतलब पेशेंट लोग दवाई छोड़ देते हैं। देखो, मूड स्टेबल होने के लिए मूड स्टेबलाइजर की जरूरी है और मूड स्टेबलाइजर जो है वो कंटिन्यूसली लेने पड़ते हैं। लोग बोलते नहीं हम तंग आ गए, कितने दिन लेना लेना पड़ेगा, क्योंकि आपका मूड यदि ऊपर नीचे होता है तो हो सकता है कि तीन से पांच साल भी लेना पड़ सकता है। तो मूड स्टेबलाइजर में सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि mania में ट्रीटमेंट दिया, मूड स्टेबलाइज होकर डिप्रेशन जाने को नहीं होना, मतलब प्रिवेंशन होना डिप्रेशन से, और डिप्रेशन में ट्रीटमेंट चालू किया तो mania में जाने को नहीं होना। तो सबसे बड़ा चैलेंज होता है कि फ्रीक्वेंट अप्स एंड डाउन्स नहीं होना चाहिए, ऐसा ऐसी दवा। और दूसरा, कम से कम साइड इफेक्ट वाली दवाई, क्योंकि लंबे समय तक लेना है तो कम से कम साइड इफेक्ट्स, जैसे ये दवाइयों से कभी हाथ कांपना, फिर नींद ज़्यादा आना, कभी रैश आना, या लेटरिन साफ नहीं होना, भूख नहीं लगना, कभी ज़्यादा वजन बढ़ना, ऐसे अलग तरह के साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। तो उसके लिए टाइट्रेशन डोज का कम ज़्यादा करके एक ऐसा डोज की जो डोज ज़्यादा भी नहीं कम भी नहीं है, कम से कम साइड इफेक्ट है और mania डिप्रेशन प्रिवेंट हो रहा है। तो इस तरह से वो, वो टाइट्रेशन करके कॉम्बिनेशन, जरूरत पड़ी तो कॉम्बिनेशन करके, लाइक सोडियम वैल्प्रोएट लिथियम का कॉम्बिनेशन कर सकते हैं। लंबे समय तक चलना है तो थायरॉक्सिन उसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ये लोगों को थायराइड की भी शिकायत धीरे धीरे शुरू हो जाती है because of lithium, तो वो एक तो हम ज्वाइन कर सकते हैं, उसको ऐड कर सकते हैं, और उसका जो ऊपर नीचे वाला जो एक तरह का कंटिन्यू चल रहा है वो स्थिर ला सकते हैं। ये चैलेंज बहुत पेशेंट में दिखाई देता है कि उनका मूड स्थिर नहीं है और फिर वो काम के रहते नहीं है, प्रोडक्टिविटी नहीं है, क्योंकि काम पे जा ही सकते नहीं है, तो डिप्रेशन में मैंने में काम नहीं कर सकते। तो इसलिए उनका जल्द से जल्द मूड ठीक लाना और उनको नॉर्मलसी में लाना और नॉर्मलसी में काम करने देना, ये डॉक्टर का काम है। और पेशेंट का ये काम है कि उसने रेगुलरली चेकअप करके ब्लड लेवल्स निकाल के कि भाई मेरी ब्लड लेवल ठीक है क्या दवाइयों की, और वो जो स्टिपुलेटेड ब्लड लेवल है उसमें मैं दवाई ले रहा क्या बराबर, वो देख के ट्रीटमेंट हो गई तो नॉर्मल मूड रह सकता है और फिर वो नॉर्मल अपना जीवन जी सकता है। भले दवाई लेनी पड़ेगी बहुत साल तक, मगर जीवन नॉर्मल हो सकता है। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो ये लोगों को शेयर करो। Thank you very much.